नमस्ते, कृतिका किचन में आपका स्वागत है। आज मैं spicy baby potato बनाऊँगी। यह खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं बनाना। गैस पर हमने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई के अंदर तेल गरम होने के लिए रख दिया है। अब हम लेंगे ये आलू जो कि हमने छोटे साइज़ के लिए हैं। इन्हें हमने उबाल लिया है और इनके छिलके उतार दिए हैं आलू के। तेल गरम हो चुका है। हमने एक बड़ा चमचा भर के सरसों का तेल लिया है। अब इसके अंदर डाल देंगे हम एक छोटी चम्मच जीरा। जीरे को अच्छे से भून लेते हैं। Spicy baby potato में थोड़ी हींग ज़्यादा डाली जाती है, इसलिए हमने आधी छोटी चम्मच हींग डाली है। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हींग का। और छः से सात हरी मिर्च ली हैं, जिन्हें बारीक कट कर लिया है। इन्हें भी हम डालकर भून लेते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है इस टाइम। मिर्च को अच्छे से हम भून लेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को इस तरीके से तेल में डालकर भूनने से बहुत ही अच्छा कलर आता है हल्दी का। और एक चम्मच लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। दोनों चीज़ों को हम भून लेते हैं। अब जो हमने उबले हुए आलू लिए हैं, इन्हें हम कढ़ाई में डाल देते हैं और इसे मिला लेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद इस टाइम। आलू को हम एक दो मिनट चला लेते हैं। गैस हमने बंद कर दी है। अब इसके अंदर हम मसाले ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। मसाले ऐड करने के समय आप गैस को बंद ही रखें और दो छोटी चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और अच्छा फ्लेवर देने के लिए और spicy baby potato में दो चम्मच डालेंगे हम सौंफ का पाउडर। ये ज़रूरी है, इसे आप ज़रूर डालें और एक चम्मच डालेंगे गरम मसाला। गैस अभी हमने बंद ही रखी हुई है और अब इसमें अच्छी खटास देने के लिए हम इसमें डालेंगे एक बड़ी चम्मच भर के अमचूर पाउडर। अगर आप अमचूर पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह दो चम्मच भर के नींबू का रस डाल सकते हैं। अब मसालों को हम मिला देंगे।
और गैस को कर लेंगे हम ऑन। मसाले हमने मिला दिए हैं इसमें और गैस को हमने ऑन कर दिया है। अब पाँच मिनट हम चलाते हुए इस तरीके से हम आलूओं को भून लेंगे। और जो बड़े साइज़ का आलू है उसे हम बीच में से कट कर देते हैं, दो टुकड़े कर देते हैं। वैसे मैंने सारे आलू छोटे साइज़ के लिए हैं, लेकिन अगर आपके पास छोटे साइज़ का आलू नहीं है तो आप बड़े साइज़ के आलू भी इस तरीके से कट करके बना सकते हैं। और पाँच मिनट हम इसी तरीके से चलाते हुए इन्हें भून लेंगे अच्छे से। बहुत ही अच्छा अरोमा इसमें से उठने लगेगा मसालों का। अब ऊपर से डाल देंगे हम इसमें हरा धनिया और इसे भी हम मिला देते हैं। आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से ये भुन चुका है, बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। अच्छे से आलू मसालों में भुन चुके हैं, पाँच मिनट हो गए हैं हमें इसे चलाते हुए इस तरीके से मसालों के साथ भूनते हुए। यह रेसिपी बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम गैस को कर देते हैं बंद और इसे हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। लीजिए, हमारे spicy baby potato बन के तैयार हैं। हमने इसे हरे धनिए से गार्निश कर दिया है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कैसी लगी है आपको। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाले नए नए वीडियोस आप इजीली देख सकें।